Hello friends, welcome to my YouTube channel Devender math classes. देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 7 देखेंगे exercise 11.1 का। इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन कंस्ट्रक्शन का क्या कहता है, draw a right triangle in which the sides other than hypotenuse, मतलब हाइपोटेन्यूज को छोड़ के, आर ऑफ लेंथ, जिनकी लेंथ कितनी हो 4 सेंटीमीटर एंड 3 सेंटीमीटर। उसके बाद क्या करना है, आपने कंस्ट्रक्ट करनी है एक दूसरी ट्रायंगल को जिसकी साइड्स क्या होंगी भाई, फाइव बाई थ्री टाइम्स होंगी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स किसके, ऑफ गिवन ट्रायंगल के। ठीक है, अब यहाँ पे देखें तो सबसे पहले आपने देखिए दो साइड्स अपने को गिवन है 4 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर, तो आपने क्या करना है, बड़ी जो साइड है वो आप पहले ले लेंगे तो ज़्यादा बेटर है। 4 सेंटीमीटर आपने साइड जो है वो ड्रॉ कर लेनी है। क्लियर है, आपने 4 सेंटीमीटर ड्रॉ कर लेंगे भाई, 4 सेंटीमीटर, और इसको आप नाम ले लेंगे कुछ भी, मान लो इसको हमने नाम ले लिया क्या, बीसी। बीसी क्या है आपका, 4 सेंटीमीटर। अब आपने देखो हाइपोटेन्यूज जो है वो क्या रहेगा, 90 डिग्री के सामने की जो साइड रहती है वो क्या होती है, हाइपोटेन्यूज। आपने राइट एंगल बनानी है, है ना, तो एक एंगल क्या बनेगा, 90 डिग्री बनेगा इसमें। तो अब आपने क्या करना है, इसमें 90 डिग्री एंगल बना लेते हैं हम, बी पे 90 डिग्री का एंगल बना लेते हैं हम। अब आपने इसको कितना भी खोल के और एक बार सेट कर लेंगे और बी पॉइंट पे रख के आपने एक आर्क ड्रॉ करनी है। क्लियर भाई। और अब आपने क्या करना है, यहाँ से एक 60 डिग्री का जो है आर्क 60 डिग्री के लिए लगानी है इस पे, ठीक है, लगा दी हमने। अब यहाँ से अब जो ये 60 डिग्री का आपने लगाया है इससे रख के और एक आर्क इसी पे ऐसे लगा देनी है इधर, देखो ये मैंने लगा दी है यहाँ से, और यहीं से अब आपने एक आर्क ऊपर लगानी है। भाई 90 डिग्री का आप एंगल बना रहे हैं तो यहीं से अब आप क्या करेंगे, एक आर्क ऊपर को लगा देंगे ऐसे, और एक आर्क यहाँ से भी लगा देंगे भाई, ठीक है। तो ये जो एंगल आएगा आपका, ये कितने डिग्री का आ गया, 90 डिग्री का। देखें ये कितने डिग्री का एंगल आ गया भैया आपका, 90 डिग्री का ये एंगल आ गया 90 डिग्री का। अब इसने बोला है दूसरी साइड कितनी है, 3 सेंटीमीटर। अब 3 सेंटीमीटर है और हाइपोटेन्यूज इसने बोल दिया कि अदर देन हाइपोटेन्यूज है ना, यही बोला है, तो it means ये जो है आपने कितना लेना है अब 3 सेंटीमीटर। तो ये 3 सेंटीमीटर आप लेंगे तो आपने क्या करना है, स्केल से और आपने 3 सेंटीमीटर इसमें भर लेना है भाई।
देखें हमने थ्री सेंटीमीटर इसमें भर लिया है और अब आपने बी से रख के और आर्क लगा देनी है, बी से रख के और अब आपने आर्क लगा देनी है। ये आर्क जहां कट की, ठीक है, ये आर्क यहाँ कट की है अपनी, इसको आपने सी से मिला लेना है। किससे मिला दे? इस आर्क, इस बिंदु को जहां ये कट की है उसको सी से मिला देंगे और इसको नाम ले लें आप ए। क्लियर है? तो आपने, और ये जो ए बी है ये कितना आ गया भाई अपना थ्री सेंटीमीटर, आपने भर के बनाया है ना, ये कितना है, ये थ्री सेंटीमीटर ए बी का। तो आप लिखेंगे यहाँ कंस्ट्रक्शन को, कंस्ट्रक्शन क्या लिखेंगे, नंबर फर्स्ट पॉइंट की बात करें तो आपने एक ट्रायंगल ड्रॉ की है जिसमें आप लिख देंगे construct a triangle, construct a triangle A B C in which, जिसके अंदर आपने क्या किया है, इन विच बी सी जो है वो आपने फोर सेंटीमीटर लिया है, एंगल बी को आपने कितना लिया है, नाइन्टी डिग्री लिया है, है ना, एंड ए बी कितना लिया है आपने, A B is equal to three centimetre. Clear है भाई? अब आपने क्या करना है इसके, अब क्या करना है आपने एक दूसरी ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करनी है। वो कैसे करेंगे, देखें बी से आपने क्या करना है, एक एक्यूट एंगल बनाना है। मान लिया ये एक्स नाम ले लेता हूं मैं इसको, क्या नाम ले ले इसको, एक्स। आप लिखेंगे ये एक्यूट एंगल क्या होता है, नाइन्टी डिग्री से कम का, आप कितना भी ले सकते हैं, थोड़ा और इधर ले सकते थे। अब यहां पे लिखें आप make an angle, make an angle, angle C B X, make an acute angle. भाई एक यहां पे लिखेंगे आप एक्यूट एंगल सी बी एक्स आपने लिया। अब आपने क्या करना है, ये जो बी एक्स है उसको हमने क्या करना है, देखें आपने बी एक्स को डिवाइड करना है कितने पार्ट्स में, यहां देखें फाइव बाई थ्री टाइम्स है ना, तो कौन बड़ा है, फाइव बड़ा है, तो फाइव पार्ट्स में, इक्वल पार्ट्स में इसको आपने डिवाइड कर लेना है। तो आपने इसको एक बार सेट कर लेना है कितना भी, और आपने फाइव पार्ट्स में करने हैं। तो बी से देखो यहां से आपने एक पार्ट हो गया ये एक, दो, तीन, चार और पाँच। ठीक है भाई, आपने क्या किया, B one, B two, B three, B four, B five में आपने इसको लोकेट कर लिया ये पॉइंट। क्लियर है? आप क्या बोलेंगे यहाँ पे, locate, locate five points, five points B one, B two comma B three, B four comma B five on B X. कहाँ किया आपने, बी एक्स पे। सो दैट, और ये किस प्रकार है भाई कि बी बी वन इक्वल है बी वन बी टू के इक्वल है, अप टू सो ऑन कर देना, यहाँ डैश डैश लगा देना, सब लिखने की जरूरत नहीं है, लास्ट में लिख देंगे इक्वल है बी फोर बी फाइव के। क्लियर है? देखिए इसे लास्ट क्वेश्चन में हमने ये नहीं लिखा है, हम भूल गए थे, ये पॉइंट आपने कंस्ट्रक्शन में ज़रूर लिख लेना है। जो सिक्स्थ क्वेश्चन है जो हमने करवाया है आपको, उसमें ये आपने लिख लेना है भाई। <clears throat> आगे देखें तो अब आपने क्या करना है भाई, फाइव बाई थ्री टाइम्स में होनी चाहिए ना वो ट्रायंगल। अब देखें तो फाइव बाई थ्री टाइम्स है तो स्केलर फैक्टर जो है यहाँ स्केल फैक्टर वो क्या है, एक से ज़्यादा है, तो बढ़ने वाली ट्रायंगल इस ट्रायंगल से क्या होगी, बड़ी बनेगी, और बड़ी बनेगी तो अब आपने कैसे बनाएंगे वो, यहाँ पे देखें आपका जो है डिनोमिनेटर में क्या लिखा है, थ्री लिखा है, तो आपने बी थ्री को सी से मिला लेना है। क्या करना है, बी थ्री को सी से मिला लेना है भाई। आप क्या लिखेंगे, ज्वाइन करें आपने बी थ्री सी को। क्लियर है? अगला पॉइंट, अब आपने इसके पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करनी है बी थ्री सी के, और वो किससे होती हुई जाएगी, बी फाइव से। वही सेम पैटर्न हम शुरू से क्वेश्चंस को कर रहे हैं। ठीक है, अब आपने जो करना है उसके लिए आपने क्या करना है भाई, इस प्रकार को खोल के और बी थ्री से एक आर्क लगा देनी है। कितना भी आप प्रकार खोल लेंगे उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बट अब जो सेट कर लिया है आपने इस आर्क के लिए उतना ही रखना है, अब चेंज नहीं करना है। अब बी फाइव से आप एक आर्क लगाएंगे, जैसे उसमें लगा दिया ऐसे एक आर्क लगा ली। अब आपने ये एंगल माप लेना है, ये कितना है भाई, ठीक है, ये एंगल आपने माप लेना है कितना है ये, क्लियर। और अब आपने ये जहां कट की थी आर्क वहां से इस पे कट करना है इस आर्क को, क्लियर। और बी फाइव और इसमें से होती हुई अब आपने एक लाइन ड्रॉ करनी है जो क्या होगी, इसके पैरेलल होगी भाई।
इसके क्या होगी ये पैरेलल। और अब बीसी को अब आपने बढ़ा देना है, बीसी को एक्सटेंड कर देना है। क्लियर है? आप क्या बोलेंगे, और इसको नाम दे दे, क्या पॉइंट आ गया ये सी डैश। आप लिखें draw a line parallel to, किसके पैरेलल है ये, बी थ्री सी के, B three C and parallel to B three C which passes through, passes through, जो पैरेलल लाइन है वो किसमें से पास कर रही है, बी फाइव में से। पॉइंट आप लिखें यहां passing through point B five and, and cut, cut कर रही है किसको, एक्सटेंडेड बीसी को एट पॉइंट, किस पॉइंट पे कट कर रही है भाई, सी डैश पे। ठीक है, आप क्या लिख रहे हैं, draw a line parallel to B three C के पैरेलल आपने लाइन ड्रॉ करी जो पास कर रही है किसमें से, बी फाइव में से, और कट कर रही है एक्सटेंडेड बी सी को किस पॉइंट पे, सी डैश पॉइंट पे। ठीक है, अब आपने जैसे ये बनाया पैरेलल लाइन, ऐसे ही ए सी के पैरेलल अब आप लाइन ड्रॉ करनी है आपने, वही सेम पैटर्न आप फॉलो करेंगे। आपने कितना भी प्रकार खोल के और एक आर्क सी पे रख के, यहाँ सी से रख के और आपने एक आर्क बना देनी है। क्लियर। और अब आपने सी डैश से रख के एक आर्क ये बना लेनी है भाई। ठीक है, और अब आप इसको माप लेंगे, ये कितना है आपने माप लेना है, और अब आप यहाँ रख के और कट कर लेंगे ये। ठीक है, और अब आपने सी डैश और ये जो इन जो आर्क्स हैं उनके इंटरसेक्शन से होती हुई लाइन जो है वो आपने ड्रॉ कर लेनी है। क्लियर है। तो ये जो पॉइंट आ गया जहां ये कट कर रही हैं, इसको नाम ले लेते हैं हम ए डैश। क्या नाम ले लें, ए डैश। तो आप लिखें कंस्ट्रक्शन में सिक्स पॉइंट क्या लिख दें, draw a line, draw a line parallel to, parallel to किसके, एसी के, विच जो कि पास कर रही है, passes through point C dash and cut extended extended AC, sorry B A, B A को, एक्सटेंडेड बी ए को, ये बी ए अपनी ट्रायंगल तो यहीं तक बन गई थी ना, तो बी ए को क्या किया गया है, ये एक्सटेंड ही किया गया है। बी ए एट पॉइंट, किस पॉइंट पे कट कर रही है, ए डैश पे, ठीक है। और लास्ट लिख देंगे आप कि ये ट्रायंगल फॉर्म हो गई, hence required triangle, triangle A dash B C dash formed, ठीक है भाई। ये हो गई आपकी कंस्ट्रक्शन और ये फिगर। अब आपने जस्टिफिकेशन करनी है, जस्टिफिकेशन, तो जस्टिफिकेशन में आपने क्या करना है, ये जो न्यू ट्रायंगल आपकी बनी है उसकी साइड्स का रेशियो कोरस्पॉन्डिंग जो पुरानी साइड ट्रायंगल थी, जैसे ये नई ट्रायंगल की है साइड ए डैश बी और पुरानी ट्रायंगल ये पहले बना चुके थे वो ट्रायंगल क्या है ए बी का रेशियो इक्वल है किसके, दूसरी कोरस्पॉन्डिंग क्या, न्यू की कोरस्पॉन्डिंग, ये न्यू की साइड क्या है ए डैश सी डैश, इसके कोरस्पॉन्डिंग साइड पहली ट्रायंगल की ए सी लगेगी भाई, इनका रेशियो इक्वल होगा किसके, B C dash upon B C is equal to, ये सभी इक्वल होंगे किसके, आपने दिखाना है फाइव बाई थ्री टाइम्स है ये, क्या है ये फाइव बाई थ्री के इक्वल होगा, ठीक है। ये आपने क्या करना है, प्रूव करना है। अब आप ये कैसे प्रूव करेंगे, देखिए हमने सभी क्वेश्चंस आपको करवाए हैं और प्रूव करना भी बताया है। आपने इन दोनों ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूव कर देना है और सिमिलर प्रूव करेंगे तो आप क्या करेंगे, सिमिलर प्रूव करने के बाद क्या बोल सकते हैं कि इनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो, जो ये दोनों ट्रायंगल है, ट्रायंगल ए बी सी और A dash B C dash, इनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो क्या होगा, इक्वल होगा भाई, ठीक है। तो यहां तक ये आ जाएगा। उसके बाद में क्या करेंगे आप, ये दोनों ट्रायंगल्स को सिमिलरली बोल के बी सी बी थ्री और B C dash B five को क्या बोलेंगे, सिमिलर बोलेंगे। और सिमिलर क्यों बोलेंगे, क्योंकि ये दोनों पैरेलल लाइन है, तो इसका ये कोरस्पॉन्डिंग और ये एंगल कोरस्पॉन्डिंग एंगल है इक्वल होंगे, ये और ये कोरस्पॉन्डिंग है इक्वल होंगे, और ये कॉमन एंगल होगा। सिमिलर इन दोनों को आप कैसे प्रूव करेंगे, ये दोनों पैरेलल हैं तो ये कॉमन हो गया है ना, इसमें भी 90 है और इस वाली के लिए भी 90 है, और ये कोरस्पॉन्डिंग एंगल हो गया और एक ये हो गया, तो by angle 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 criterion से दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गई, सिमिलरली ये भी सिमिलर हो गई, तो इनकी साइड्स का कोरस्पॉन्डिंग रेशियो भी इक्वल लिखेंगे। तो जब आप लिखोगे B C dash upon B C इक्वल है, ये किसके इक्वल है भाई, B B five upon B B three के, और ये किसके इक्वल है, बी बी फाइव इक्वल है फाइव के। भाई पांच टुकड़े हो रहे हैं इसके, देखो बी बी फाइव को पांच लिख सकते हैं आप और बी बी थ्री को तीन लिख सकते हैं। तो आप फर्स्ट और सेकंड से आप क्या बोलेंगे कि ये इक्वल आ जाएगा फाइव बाई थ्री के। देखिए इसके लिए आप क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लेंगे, अगर आपने नहीं देखा है तो पूरा जस्टिफिकेशन सिमिलर आपने कर लेना है, बार बार वही आ रहे हैं, बहुत इजी है और आपको फ्रेंड्स समझ आ गया होगा। अगर आपको क्वेश्चन समझ आया है तो प्लीज़ वीडियो को आप शेयर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें।